तो एब्रिवान गुड मॉनिंग नीज तो एब्रिवान कैसे हो आप सब मिल्क इंडी अपर रहे हैं तो एब्रिवान कैसे हो आप सब आई हो काप समय इच्छे हो अभी रात के बजलें 11 जा रहे खाना खाने जब सब लोगों की आधी नींद पूरी हो जाती है फिर हम लोग गांच पर बेडर कलते हैं इस टाइम पर गाईस सभी सो रहे होंगे सभी की एक एक नींद पूरी हो गई होगी बट मैं और यह जो सक्स भीज़े आपको देखे तो हम दोनों काईच खारे खाना अभी अभी मैं जश्ट खाना बनाई हूँ खाने में कुछ खास नहीं पर सिंपल समय सिंपल समय बनाई हूँ घंद आपको फोग फोग बनाई हूए तो अभी हम लोग खाना में बनाई है जाए जाए डाल के में गई अरश्ट को चावल मसाले वाले तो वही मैं बनाई और वही खा रहे और नीमम मुझे जोरों से आ रही है लोग ठाश ज़ए गाईच तो इतर मेरे हस्बें यह खाना खा रहे हैं और साथ में यह खा गया है यह भी खा रहे हैं कुरकुरे लेकी आई थी गाईश कुरकुरे खा रहे हैं मैं तो खाना खाली पहले ही इनका वेट करते करते मैं खाना खाली ही मैं प्लेट में निकाल के रखी हूँ मैं सोची अब आएंगे अब आएंगे पर यह आई नहीं रहे हैं कभी इनको कोई चाम में आता जा रहा था तो कभी कोई काम इसलिए पर मैं खाना खा लिया के लिए और बच्छे मेरे पीछ्छे सोय हुए है मैं यहां सोई हुए हैं और यहां खाना है यह मिक्स मुख्णक शावले चालंग यह मीक्स मेडाब निया जाशते हैं अधा मैं फुनिस की हूँ और आधा यह खा रहे हैं तो 50-50 खा लिया है अपना अपना जो और खाना होगा तो खा लेंगे विद्धिलाल भूखनी लगिया पेट फुल हो गया है मैं सुची इसा वेड़े से अपसवी के बाते में की हूँ तो थोड़ से ब्लॉगिग कर लेते हैं और यह खाते खाते फ्रेंड दो काम करने थे देखी है फोन चलाने का अगरता यह दो काम एक साथ करते हैं यह काम तो कोई भी कर सकता है है न बहुत लिए जी काम न अपन चलापन अचा अचाओ अपर पिसा चाहा है न अभी हम लोग खाना में बनाई हुँ आलू और सोया बडी डालके न में सुख्या सो चावल मसाले वाले तो वही मैं बनाई है और वही खा रहे हैं और नीब मुझे जोरो से आरी है अब बच्चो सो गए गई साम को बच्चो को खाना खिला दी थी खके हुए है कापी ज़्यादा इसले सो गए है और वैसे भी नौ बजे सो गए तो इधर मेरा हस्बर दी खाना खा रहे है और साथ में यह था गया यह भी खा रहे है तुर्गुरे लेकी आई थी गाईच कुर्गुरे खा रहे हैं मैं तो खाना खाली पहले ही इनका वेट करते करते मैं खाना खाली मैं प्लेट में निकाल के रखी हूँ मैं सोची अब आएंगे अब आएंगे पर यह आई नहीं रहे है कभी इनको कोई चाम में आता जा रहा यह मेरा यह मिक्स मिक्ताब मसाले वाले चावड तो आधा जो दिख रहा है ना अधा मैं फिनिस्की हूँ और आधा यह खा रहे हूँ तो 50-50 खा लिए है अपना अपना लोग और खाना होगा तो खा लेंगे मैं फिलाल भूपनी लगिया पेट पूड हो गया है मैं सुचिस सहब बतेश्यकों से बाते ने की हूँ तो थोड़ी सी व्लोगिंग कर लेते हैं और यह खाते-खाते फ्रेंड दो काम करने तर देख देख फोन चलाने का और खाने का यह दो-दो काम एक साथ करते हैं यह काम तो कोई भी कर सकता है है ना बिल्कु लेजी गांगी ना आतरो फोन चला पर है अचार है अचार है अचार पैसा चार है मस्त खट्ट खट्ट आम का खट्च याम का चार वह ना गाइच वह थी टेश्टी टेश्टी इसलिए है क्योंकि तो फ्रेंड यह है अगले दिन का खट्ट तो अगले दिन मैं बना रही हूं सुवा के खाने में हल्वा कद्दू की सबजी तो हल्वा कद्दू की सबजी बनाने के लिए सबसे मेले पहले मैंने कद्दू को अच्छे साफ कर लिया है और इसके बड़े बड़े पीस मैंने तो इतने इधर देखिए फिर मैं इसको दोलूंगे दोने के बाद इसके चोटे-चोटे टुकड़े करके काट लूंगी मैं और इधर मैंने गयस पे चढ़ा दिया है दूद को दूदू बल जाएगा हमारा फटा-फट से खाना बनाना फ्रेंड तो यहां पर कढ़ाई को भी सभी को अच्छे से ब्राउन होने तक भूल लेंगे फ्रेंड लसन को अच्छे से पका लेंगे अकर लसन पकी रहेगी ना तो सब्जी का टेस्ट प्लेवर बहुत अच्छा आता है तो अभी लसन हमारी देखिए पूरी लाल हो चुकी है फिर इसमें मैंने एक प्याज काट के डाले सब्जी में जो की प्याज का टेस्ट आपको अलग ही आयागा तो यहां पर देखिए कदू को मैंने काट लिया है और आधे मैंने कदू छिल लिये थै आधे बगर चीले क्योंकि बगर च्ले के वाले जो आधे कदू है और जो छिले हुए है वो आधे कदू है तो जो नों को यहां मिक्स करके बनाइंगे और सब भी बहुत टेस्टी बनेगी तो यहां हमें प्याज को अच्छा से ब्राउन कर लेंगे जदा वर करेंगे तो कलर चेंज होने तक का थी यहां हमारा प्याज देखे ब्राउन हो चुका है कि अपने को अब इसमें मैं डालत दूंगे हैं आज यहां पर दिखिए हैं निद्धार सबजी उत्रडबना निए तिदर में ने ये ओमें, आर ने शीडियो आधि को शेयों कोर से प्रहएं के लुग कर दो के लिए अजाएंग को टुगा से घान, आर ने ने ये संदा को टुगा जेज़ा को आर वादा है, इंजा है.